तो हेलो एंड welcome guys, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो गाइस आज का ये जो वीडियो है ना बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप लोग को एक ऐसी कमाल की ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको यूज़ करके आप लोग अपने अमेजोन पे बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। देखिए गाइस, जो पैसा आप लोग अमेजोन के अंदर ऐड करते हो उसको तो आप लोग नॉर्मल तरीके से बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, जो अभी अमेजोन के ऊपर नया फीचर आया ना अमेजोन पे वाले ड्यू पे वाला, उसको यूज़ करके। लेकिन जो पैसा आप लोग को कैशबैक के जरिए मिलता है या फिर जो पैसा आप लोग को गिफ्ट कार्ड के जरिए मिलता है उसको आप लोग इस फीचर के जरिए बैंक में ट्रांसफर नहीं कर सकते। लेकिन आज मैं आप लोग को एक ऐसी कमाल की ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप लोग अपने सभी प्रकार के अमेजोन पे बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर कर पाओगे। एंड गाइस ये जो ट्रिक है ना लाइव मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर लगा करके दिखाने वाला हूँ, लाइव मैं अपने अमेजोन पे बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो में बने रहो। तो चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जिसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने अभी तक उसको ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, क्योंकि कोई भी ऑफर बग या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स आती है तो इन सभी का अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर सबसे पहले दे दिया जाता है। तो अगर आप लोग को किसी भी ऑफर को मिस नहीं करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को मस्ट ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगी। तो चलिए कैसे भी जल्दी से आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को डिस्क्रिप्शन के अंदर एक एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग इस वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। एंड डाउनलोड करने के बाद में सिंपली से आप लोग इस वाली एप्लीकेशन को ओपन करो। एंड ओपन करने के बाद में आप लोग को नीचे की तरफ रजिस्टर now पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप लोग की जो डिटेल है वो आप लोग को फिल कर देनी है। इसके बाद में आप लोग को सिंपली से नीचे की तरफ क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के बाद में यहाँ पे आप लोग को अपने मोबाइल नंबर एंड जो पासवर्ड आप लोग ने सेट किया है वो डाल करके इसके अंदर साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद में आप लोग को कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग को एक के वाई सी वाला ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप लोग को अपने आधार कार्ड की एंड पैन कार्ड की फोटो अपलोड करके के वाई सी कंप्लीट कर लेनी है। एंड के वाई सी के लिए आप लोग को कोई भी ओ टी पी वगैरह की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, बस आप लोग अपने Aadhaar card and PAN card की फोटो अपलोड कर देना, तो दो से तीन घंटे के अंदर आप लोग की जो के वाई सी है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो के वाई सी कर लेने के बाद में आप लोग को एड फंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद में यहाँ पे आप लोग को अमाउंट डाल देनी है। अमाउंट डाल देने के बाद में आप लोग को नीचे की तरफ वॉलेट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नीचे की तरफ यहाँ पे जो चार्जेस वगैरह लग रहे हैं उनके बारे में भी बताया गया है। अभी हम लोग यहाँ पे वॉलेट को यूज करके पेमेंट करने वाले हैं एंड वॉलेट के ऊपर जो है टू पॉइंट फाइव परसेंट का चार्ज लग रहा है। अभी आप लोग को सिंपली से प्रोसेस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग के सामने रेजर पे का पेमेंट पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग को सेकंड नंबर पे अमेजोन पे दिख जाता है, इसको आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है एंड सिंपली से आप लोग को नीचे की तरफ पे के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आप लोग के सामने अमेजोन में लॉगिन करने वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग को अपने mobile number and O T P डाल करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में आप लोग को सिंपली से नीचे की तरफ पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग का जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। एंड आप लोग के वॉलेट के अंदर टू पॉइंट फाइव परसेंट का चार्ज काट करके जो पैसे है वो ऐड कर दिए जाएंगे। जैसे कि मैंने दो सौ रुपये की एड मनी की थी तो उसमें से जो टू पॉइंट फाइव परसेंट का चार्ज है यानी कि पाँच रुपये वो काट करके बाकी की जो एक सौ पचानवे रुपये है वो मेरे वॉलेट के अंदर ऐड हो चुके हैं। तो अभी इन पैसों को बैंक में ट्रांसफर करने के लिए आप लोग को विथड्रॉ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आप लोग को यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में ऊपर की तरफ एक प्लस वाला आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप लोग को अपना नाम, आप लोग का bank account number and I F S C code डाल करके बैंक को ऐड कर देना है। एक बात यहाँ पे आप लोग ध्यान रखना, जिसके डॉक्यूमेंट देकर के आप लोग ने यहाँ पे के वाई सी की है उसी का बैंक अकाउंट आप लोग यहाँ पे ऐड करना। एंड यहाँ पे आप लोग केवल फिजिकल बैंक को ही ऐड कर सकते हो, पेटीएम पेमेंट्स बैंक और एयरटेल पेमेंट्स बैंक यहाँ पे ऐड नहीं होने वाला है। तो बैंक ऐड कर लेने के बाद में आप लोग को यहाँ पे एक वेरीफाई अकाउंट का ऑप्शन दिखता है, इस पे क्लिक करके आप लोग को अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर लेना है। एंड बैंक को वेरीफाई करने के लिए आप लोग का तीन रुपए का चार्ज लगने वाला है, जो कि आप लोग फर्स्ट टाइम बैंक को वेरीफाई करोगे तभी लगेगा, उसके बाद नहीं लगेगा। तो अभी पैसे को बैंक में ट्रांसफर करने के लिए आप लोग को सिंपली से बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है। इसके बाद में आप लोग को ट्रांसफर मनी पे क्लिक करना है। इसके बाद में आप लोग के सामने इस प्रकार से आ जाएगा। एंड यहाँ पे आप लोग को बताया गया है कि पैसे को बैंक में ट्रांसफर करने पे आप लोग का एक परसेंट का चार्ज लगने वाला है। टोटल मैं आप लोग को बता दूं ढाई परसेंट का चार्ज लगेगा जब आप लोग पैसे को ऐड करोगे एंड एक परसेंट का चार्ज लगेगा जब आप लोग पैसे को बैंक में ट्रांसफर करोगे। यानी कि इस ट्रिक से अगर आप लोग अपने अमेजोन पे बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर करते हो तो टोटल आप लोग को तीन पॉइंट पांच परसेंट का चार्ज यहाँ पे लगने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से ज्यादा चार्ज नहीं है। क्योंकि अगर आप लोग इसको दूसरी ट्रिक से कंपेयर करते हो तो वहां पे आप लोग का आठ परसेंट या मिनिमम पांच परसेंट से कम का चार्ज नहीं लगता है, तो उनके मुकाबले ये चार्ज बहुत ही कम है। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज से कम की मनी ट्रांसफर करते हो बैंक के अंदर, तो उस पर भी आप लोग का जो है मिनिमम पांच रुपए का चार्ज तो लगना ही लगना है, चाहे आप लोग सौ रुपये ट्रांसफर करो चाहे आप लोग दो सौ रुपये ट्रांसफर करो। तो आप लोग पाँच सौ रुपये से ऊपर की ट्रांजेक्शन करने की ही कोशिश करना। तो यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले अमाउंट डाल देनी है एंड अमाउंट डाल देने के बाद में आप लोग को नीचे की तरफ अपनी एम पिन डालनी है। एम पिन आप लोग को अकाउंट क्रिएट करते टाइम मैसेज के द्वारा दे दी जाएगी। एम पिन डाल देने के बाद में आप लोग को सबमिट पे क्लिक कर देना है एंड जैसे आप लोग सबमिट पे क्लिक करोगे तो आप लोग की जो ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुल हो जाएगी। एंड यहाँ पे आप लोग को बोल दिया जाएगा कि सिक्सटी मिनट के अंदर आप लोग का जो पैसा है आप लोग के बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। लेकिन मैं आप लोग को बता दूं यहाँ पे इतना टाइम नहीं लगता है, मिनिमम पाँच से दस मिनट के अंदर आप लोग का जो पैसा है वो आप लोग के बैंक के अंदर रिसीव हो जाएगा। एंड आप लोग हिस्ट्री पे क्लिक करके, विथड्रॉ हिस्ट्री पे क्लिक करके जो आप लोग का स्टेटस है वो भी चेक कर सकते हो। एंड कुछ ही देर में आप लोग का जो स्टेटस है वो प्रोसेसिंग से सक्सेस हो जाएगा। जैसा कि आप लोग देख सकते हो जो मैंने यहाँ पे बैंक के अंदर पैसे ट्रांसफर किए थे वो पैसे मेरे को बैंक अकाउंट के अंदर रिसीव भी हो चुके हैं। तो इस प्रकार से गाइस आप लोग अपने अमेजोन पे बैलेंस को माइनर से three point five percent charge के साथ बैंक के अंदर ट्रांसफर कर सकते हो, जो कि इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाता है एंड हंड्रेड परसेंट सेफ भी है। तो मैं जाते जाते आप लोग को एक बार और याद दिलाना चाहता हूँ, तो गाइस आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि इस प्रकार के कोई भी अपडेट आते हैं ना तो सबसे पहले टेलीग्राम पे ही बताए जाते हैं। तो इसको आप लोग मस्ट ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस यही था आज का वीडियो। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस हम लोग मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।